जब PM सर हमसे मिलते हैं और मेडल्स के बाद या फिर डॉन मेडलिस के साथ भी मिलते हैं बहुत मोटिवेशन मिलता है ऐसा कोई पहले PM नहीं करता था अब हमारे PM नरेंदर मुझी ऐसा करते है तो बहुत अच्छा लगता है हमारी Honorable Prime Minister Sir ने जो speech दी उसे बहुत मोटिवेशन फील हुआ हम या तो जीते हैं या सीखते हैं हम हारते नहीं हैं उन्होंने एक बात बहुत अच्छी बात बोले हैं कि सरकार खेलाड़ी के लिए हैं ना कि खेलाड़ी सरकार के लिए हैं तो यह मुझे बहुत अच्छा लगाया यह सीज़ जब मैं देखता होने तो आपने आप में एक confidence आता है कि नहीं आगे भी हम ऐसे और खेलें और अपने देश के लिए मेडल जीते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर श्रिण नरेंद्र भाई मोदी जी उनकी ही एक सोच है जो स्पोर्ट्स में जो बतलाव आया है वो बहुत ही एक अलग ही लेवल पर है और जिसका रिजल्ट आप अभी इतने सारे मेडल के जरियत देख सकते हों कि भी आज चाहे पैरा खिलाड़ जो चीजे पहले मुश्किल लगती थी अब इजी लगती है सबसे बड़ी बात यह है कि वहर एक प्लेयर का नाम याद कैसे कर लेते हैं हम इतनी हम काफी टाइम में बहुत लोगों से मिलते हैं और हम उनका नाम याद नहीं रख पाते आज जैसे कि जब मोदी जी मुझ से म प्रधान मंतरी जी हमें बुलाते हैं और इतना सम्मान और प्यार देते हैं जिसके वज़े से आज की तारिक में पूरे दुनिया और समाज पैरलम्पिक्स को और उसके गेम्स को जानने लगी है मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं 2018 में जो एशियन गेम्स हुआ था उसमें मैं दसमें रेंक में रहा था और आज मेरे पास तीन मेडल हैं तो मैं यह कह सकता हूँ कि परधान मंतरी जी की बात हर किसी को अपने दिवाग में रखके चलना चाहिए कि कभी हमें हारना नही मिन हैं अब हमें को जीतना है और हमें हमेशा 먹을ए को अच्छा लगता है इतना ज़्यादा को एक परधान मंतरी एक के लिए मैं ट्वीट करते मेडल आता है तब ट्विट करते हैं हर एक लाद है को जान में रखते हूए उनको मोटिवेट करते करते हैं तो महत Спू CH. अब बारे में गिसी लगारि बंकी बात में किसी के बारे में बोलते हैं, तो पुरा देष से सुंता है। वह व्यक्ती अप्रोच साहित फील करता है। नहीं मुझे झाली है, involved मुझे आगे अचा करता है। तो पहुत जरूरी है। तो भहुत जरूरी है।